सो गाइस हमने पिछले वीडियो में बहुत सारी चीज़ें की थी और पेज लेआउट सीखा था हमने कि किस तरीके से हम एक पेज लेआउट को डिज़ाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको आईडी और क्लास के बारे में बताऊंगा और आपको एकदम शॉर्ट में बताऊंगा कि यार आईडी हम कब यूज़ करते हैं और क्लास हम कब यूज़ करते हैं HTML के अंदर। So without wasting your time let's get started. So मैं बिना टाइम को वेस्ट करे मैं इधर एक नई फाइल बनाऊंगा जिसका नाम है tut nine dot H T M L और ये हमारा नाइन्थ वीडियो और मैंने इधर गलती से टी एच एम एल लिख दिया, मुझे HTML लिखना था। ओके, तो इसको मैं बंद करूँगा, मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ एंड इधर मैं एक्सप्लेनेशन मार्क देख के बॉयलर प्लेट कोड लिख दूँगा। अब टाइटल में मैं लिख देता हूँ क्लास एंड आईडीज़, ठीक है, एंड इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं ताकि अच्छा लगे, ठीक है, या ग्रेट। अब बॉडी में आता है। सो बेसिकली क्लास क्या होता है और आईडी क्या होती है वो मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो देखो, क्लास एक ऐसी चीज़ है HTML के अंदर जो कि आप बहुत ज़्यादा यूज़ करोगे as compare to ID, because class में आप क्या कर सकते हो। सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ क्लास होती किस लिए, ठीक है। मान लो कि मैंने एक डिव बनाया, ठीक है, मैंने इधर डिव डॉट कंटेनर लिखा। अब जब मैं ये डिव डॉट कंटेनर वाली बात लिखता हूँ तो मैं क्या बताना चाहता हूँ HTML को कि, कि मेरे जो भी डिव हो मेरा उसका क्लास कंटेनर कर दो। अब इसका मतलब क्या है, देखो क्लास का हम यूज़ करते हैं CSS को रेफ़र करने के लिए, यानी कि CSS की कोई भी प्रॉपर्टी अगर हमें ऐड करनी है HTML एलिमेंट पे, या फिर मुझे इस एलिमेंट पे मुझे कोई CSS रेफ़र करनी है, यानी कि अप्लाई करनी है, तब मुझे इसे पुकारना पड़ेगा, बुलाना पड़ेगा CSS में। तो वो मैं कैसे बुलाऊंगा, इसके लिए मुझे एक आइडेंटिफायर चाहिए होगा। सो क्लास वो आइडेंटिफायर है, ठीक है। और क्लास का हम ज़्यादा यूज़ इसलिए करते हैं बिकॉज़ हमारे पास बहुत ज़्यादा एलिमेंट्स होते हैं सेम आईडी वाला, सेम क्लास वाले, नॉट आईडी, ठीक है, सेम क्लास वाले हमारे पास एलिमेंट्स ज़्यादा होते हैं। तो क्या हम एक क्लास को सभी एलिमेंट के अंदर लगा के उस पर प्रॉपर्टी लगा सकते हैं CSS की, ठीक है। या, यानी कि एक क्लास में CSS की प्रॉपर्टी लग सकती है और एक डिव के अंदर एक, एक से ज़्यादा क्लास आप लग सकते हो। जस्ट लाइक कि अगर मैं लिखूँ div dot container and apple box, मैं कुछ इस तरीके से लिखूँ तो ये दूसरा क्लास है एप्पल बॉक्स, ठीक है। ये जो मैंने स्पेस देखे लिखा है ये मेरा दूसरा क्लास है। अब मैं जब भी एप्पल बॉक्स में कोई भी CSS की प्रॉपर्टी लगाऊंगा, मैं लिखूंगा डॉट एप्पल बॉक्स और करके उसमें सारी प्रॉपर्टी लगाऊंगा, तब क्या होगा कि जो भी मेरा ये जो डिव होगा उसमें प्रॉपर्टी ऐड होगी। सो, आप एलिमेंट के अंदर एक से ज़्यादा क्लासेस ऐड कर सकते हैं और, और उन सारे के सारे क्लासेस को आप CSS के द्वारा मैनिपुलेट करके अपने एलिमेंट को खूबसूरत बना सकते हैं।
अब जैसा कि हम classes के साथ ऐसा करते हैं आईडीज़ के साथ भी सेम टू सेम वैसा ही होता है बट आईडी थोड़ी डिफरेंट अप्रोच के साथ आती है। वो क्यों? अगर मैं इधर लिखूँ आईडी इक्वल टू मैं लिखता हूँ माई डिव अब ये क्या है? ये इसका नाम हो गया। अब आईडी हम बहुत ज़्यादा यूज़ इसलिए नहीं करते बिकॉज़ जो हमारी आईडीज़ होती है ना, वो हर एलिमेंट के लिए यूनिक होती है। यूनिक का मतलब कि मान लो कि आप एक क्लास में बैठे हो, ठीक है, और उसमें पचास लड़के हैं और लड़कियाँ भी है, दोनों को मिला के पचास जन हो रहे हैं। अब उसमें से आपका नंबर है फोर्टी फाइव, ठीक है। सो टीचर आपको क्या कैसे रेफ़र करेगी? आपका रोल नंबर बोल के ही रेफ़र करेगी कि फोर्टी फाइव इज़ प्रेजेंट, आप बोलोगे yes I am present. So वैसा ही है आईडी के साथ। ये जो आईडी होती है ये इसका यूनिक आइडेंटिफायर होता है, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है कि यार आप फोर्टी फाइव टीचर बोलेगी फोर्टी फाइव और आपका दोस्त बोलेगा प्रेजेंट, ऐसा तो होगा नहीं, ठीक है। हाँ वो अलग बात है कि अगर वो आप नहीं आए तो बोल दे, बट ऐसा होता नहीं है, ठीक है। जो जिसका नंबर होता है वो उसी पे जाता है और वो सबके नंबर अलग-अलग होते हैं, ठीक है। तो वैसे ही आईडी का भी है, आईडी सबके लिए अलग होती है और हर एक आईडी यूनिक होती है हर एक एलिमेंट के लिए। तो आपको आईडी को उस तरीके से देखना है। अब ये ज़्यादा यूज़ क्यों नहीं होती? बिकॉज़ सो कितने ही एलिमेंट्स होंगे जिन पे हम CSS में आईडी के थ्रू उस पर CSS लगाएंगे और वो कितने ही एलिमेंट्स होंगे जो हम सेपरेट रखने वाले हैं। अगर मैं एक फुल्ली फंक्शनल वेबसाइट की बात करूँ तो उसमें दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार तक के डिव हो सकते हैं अगर वो फुल्ली फंक्शनल वेबसाइट है और उसमें बहुत सारी चीज़ें लगी हुई है इधर उधर इधर उधर, तो हो सकता है कि हाँ उसमें तीस चालीस हज़ार डिव हो। तो क्या मैं सबके लिए अलग अलग आईडी लिखूँगा? नहीं। सबके लिए अलग अलग CSS प्रॉपर्टी बनाऊँगा आईडी के लिए? नहीं। मैं क्या करूँगा, मैं सबको एक ही क्लास में ले लूँगा और उस क्लास के ऊपर सारी की सारी प्रॉपर्टी लगा दूँगा। सो क्लास को हम इसलिए ज़्यादा यूज़ करते हैं। आई होप कि आपको ये क्लास और आईडी का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो यार प्लीज़ कमेंट में लिख दीजिए यार आई लव दिस ट्यूटोरियल और I love this HTML series, और मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। हमने बहुत सारे ट्यूटोरियल्स बना दिए और मेरी CSS की प्लेलिस्ट भी अभी चल रही है। अगर आपको CSS से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। And I will see you in the next one.